भरी सभा में गूंज उठी जय हो जय अंजनी के लाला। एक जरा सी बात को तूने सीना फाड़ दिखा।
अब बड़ी कंपनी को देकर इकट्ठा उससे पहले एडवांस टैक्स ले लिया और लोगों को कहा कि मैं टैक्स बढ़ा रहा हूं, और उसके बाद उनके पट्टे खोल दिए, उनको खुला छोड़ दिया कि जाओ काटो दिल्ली की जनता को, इनका खून चूसो, क्योंकि मेरे टैक्स आने के बाद इस दिल्ली में तुम्हारी एक्साइज रह जाएगी। ये ध्यान से सुनना बात सब लोग और जनता तक पहुंचाओ ये बात। मिनिमम गारंटी आने के बाद तुम्हारा टैक्स रह जाएगा एक परसेंट, यानी जो पांच सौ रुपए की बोतल तुम बेचते हो जिसमें साढ़े तीन सौ टैक्स था, मिनिमम गारंटी पूरी होने के बाद वो बोतल में चार सौ निन्यानवे रुपए तुम्हें पड़े मिलेगा और एक रुपए सिर्फ सरकार को टैक्स मिलेगा। ये इतना।
यहाँ पे हैं दिल्ली प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष राजीव बब्बर, नजफगढ़ जिला के अध्यक्ष विजय सोलंकी जी।
जो युवाओं के अच्छे भविष्य का तो सोच नहीं सकता, लेकिन किसी परिवार और युवाओं के भविष्य को खराब ना तो इस मुख्यमंत्री के पास कोई अच्छी
आइए उनसे जानते हैं इस कार्यक्रम के बारे में। सर, आपकी दो दुकानें सील करने जा रहे हो, इसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
देखिए, जब से ये एक्साइज पॉलिसी आई है हम इसका विरोध कर रहे हैं।
योजना है जिससे दिल्ली के
भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि आप दिल्ली के युवाओं का भविष्य खराब कर रहे हैं।
दिल्ली के जो काम है वो हो सके। ये केवल दिल्ली को लंदन तो बना नहीं पाया, लेकिन इसने दिल्ली को नर्क बनाने का काम जरूर किया है।
शराब का इतना बड़ा प्रमोशन देश में किसी राज्य ने नहीं किया। सिर्फ अपने भ्रष्टाचार के लिए, अपने पैसे कमाने के लिए, पाँच सौ करोड़ रिश्वत लेने के लिए सारी की सारी योजना बदली और योजना बदलने के बाद बड़े बड़े लोगों को ये ठेके देकर उनसे पैसे कमाने का काम किया जा रहा है।
ना तो दिल्ली के अंदर आज तक कोई नया हॉस्पिटल बना, ना कोई स्कूल बना, और ऐसा कोई कार्य नहीं है जिससे हम इसको कह सके कि इसने हमारे हित के लिए कोई काम किया है।
भ्रष्टाचार को भी एक बार माफ कर दिया जा सकता था, लेकिन युवाओं के भविष्य को मारने का काम केजरीवाल कर रहा है और चाहता है कि दिल्ली के अंदर सब नशेड़ी हो जाए।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी अपने शीर्ष नेतृत्व के साथ सदैव खड़ी होकर इसका विरोध करती है और इसकी जो गलत नीतियां हैं उसका विरोध करती है और दिल्ली के हित के लिए भारतीय जनता पार्टी सदैव खड़ी रहती है।
भारतीय जनता पार्टी इसका विरोध कर रही है। और वैसे हमने जो जनता में सर्वे किया है, बयासी परसेंट जनता दिल्ली की चाहती है कि ये ठेके बंद होने चाहिए।
तो मैं अपनी वाणी को यही विराम देकर अपने शीर्ष नेतृत्व का धन्यवाद करूंगा जो सदैव युवाओं के भविष्य और दिल्ली के भविष्य के लिए चिंता करते रहते हैं।
तो केजरीवाल तो कहता था कि मैं हर काम जनता से पूछ के करूंगा, तो एक्साइज का ये जो पॉलिसी थी, ये जो ठेके खुले, ये जनता से पूछ के क्यों नहीं किए?
धन्यवाद। हमारे मंडल अध्यक्ष आशीष जी के इस भाषण में सभी मंडल अध्यक्षों की बात समाप्त हो गई है।
तो जन हमारी भारतीय जनता पार्टी इसका विरोध करेगी, संघर्ष करेगी, जेल जाना पड़ेगा जेल जाएंगे, लेकिन ये ठेके बंद कराएंगे।
मैं हमारे मोर्चों के जो अध्यक्ष हैं उनमें से महिला मोर्चा अध्यक्ष सविता जी से अनुरोध करता हूं वो भी अपनी बात रखें।
ये जो पिछले दिनों भारतीय जनता पार्टी पिछले छः सात महीने से लगातार इस आवाज़ को उठा रही है, भाई ये आबकारी नीति को इसको बदलो, बदलाव लाओ, लेकिन केजरीवाल सरकार पे इस पे कोई असर नहीं हो रहा। और कल दो थोड़े दिन पहले भी कश्मीरी पंडितों को लेकर उस पर भी उन्होंने ठासे बांधे हैं, तो उस पर क्या कहना चाहोगे?
नजफगढ़ जिला प्रभारी विजय सोलंकी जी के नेतृत्व में आज हम सब यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। नजफगढ़ जिला जो है, यहाँ पर केजरीवाल की शराब नीति के विरोध में अपना रोष प्रकट करने के लिए हम सब यहाँ पर आज एकत्रित हुए हैं।
देखिए, बहुत दुखदाई है, इतना बड़ा नरसंहार हिंदुओं के साथ हुआ, ये सबको पता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि बिना कारण के क्या अपना घर छोड़ के आप दूसरे शहर में टेंट में रहेंगे?
और जैसा कि आप सब जानते हैं कि वो बहुत बड़े बड़े वादे करके सत्ता में आए थे और सत्ता में आने के बाद उनका एकमात्र उद्देश्य है पैसा कमाना, और पैसा वो किसी भी प्रकार से कमाए इससे उनको कोई परहेज नहीं है, चाहे उसके
नहीं रहेंगे। कश्मीरी पंडित आकर टेंटों में क्यों रहे? क्योंकि वहां पलायन हुआ, वहां हत्याएं हुई, वहां नरसंहार हुआ, वहां औरतों को आरी से काटा गया।
उस फिल्म को आप विधानसभा के पटल पे कहते हो कि वो झूठी फिल्म है।
देश विरोधी ताकतों का भी साथ लेना पड़े तो उनको कोई हर्ज नहीं है। इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए उन्होंने दिल्ली में शराब नीति का जो तांडव रचा है, यहाँ पर शराब नीति को जो बढ़ावा दिया है, उसके अंतर्गत आज दिल्ली में बहुत सारी दुकानें, जो कि एक वार्ड में सिर्फ तीन दुकानें हुआ करती थी, अब अनलिमिटेड दुकानें खुल गई हैं।
आप सांड की आंख फिल्म को टैक्स फ्री करेंगे, आप और इधर उधर की फिल्मों को टैक्स फ्री करेंगे, लेकिन ये जो सच्चाई दिखा रही है, किसको खुश कर रहे हो? तो ये बहुत स्पष्ट है, एक वर्ग को खुश करने के लिए केजरीवाल ये गंदी राजनीति कर रहा है, क्योंकि इस दिल्ली में एक ऐसा प्रांत बना दिया जहां मौलवियों की तनख्वाह है।
और इसी चीज का विरोध करने के लिए हम सब यहाँ पर एकत्रित हुए हैं।
हमें कष्ट नहीं है मौलवियों की तनख्वाह से, होनी चाहिए, लेकिन गुरुद्वारे की ग्रंथि की भी होनी चाहिए, मंदिर के पुजारी की भी होनी चाहिए।
जैसा कि आप सब जानते हैं कि पंजाब में उन्होंने जो सरकार बनाई है वो भी देश विरोधी ताकतों के साथ हाथ मिलाकर, अलगाववादियों के साथ
तो ये जो तू कर रहा है ये विभाजन का काम कर रहा है और इसलिए ये ठीक नहीं है।
एम सी डी का बिल है तीनों निगम को एक करने का, वो कल अमित शाह जी ने पेश कर दिया।
उन्होंने सरकार बनाई, सिर्फ अपने एक ही उद्देश्य को पूरा करने के लिए कि पैसा कमाना। और पैसे के ऊपर उनके लिए कुछ भी नहीं है।
अरे सांसद प्रवेश वर्मा जी ने भी उस पर काफ़ी बड़ी बातें कही, उस पर आप क्या कहना चाहोगे?
वो दिल्ली की जनता हो या पंजाब की जनता, इससे उनको कोई सरोकार नहीं है।
एकीकरण से एक ही फायदा होगा और वो होगा जनता का फायदा।
वो शराब का जो मुद्दा है वो सिर्फ एक राजनीतिक मुद्दा नहीं है, ये एक सामाजिक मुद्दा भी है।
डेढ़ सौ करोड़ तो पहले दिन से बचेगा, जनता का कमाया हुआ डेढ़ सौ करोड़ बचेगा।
और पूरी दिल्ली की महिलाएं, उनका दर्द हम महिला मोर्चा, नजफगढ़ महिला मोर्चा हो या पूरी भारतीय जनता पार्टी की महिला मोर्चा अच्छे से समझ सकती है।
आज जो वित्तीय असामान्यता है वो खत्म हो जाएगी और तीनों कॉरपोरेशन में एक जैसे कानून होंगे, तो दिल्ली का विकास होगा। और केजरीवाल की जो गंदी नीयत जिससे वो एम सी डी को मारना चाहता था, वो एम सी डी मरेगी नहीं।
और उसी को आज हम उसी के अंतर्गत।
तरीके से केजरीवाल कार्य कर रहा, मुझे शर्म आती है। मैं दिल्ली के लोगों के लिए करना चाहता हूं, मैं दिल्ली के लोगों को विकास का उस मॉडल देना चाहता हूं, लेकिन आपने दिल्ली के निगम को इतना पंगु बनाया, इतना कमजोर किया और आज कहता है कि इसको इसको इसके यूनिफिकेशन की आवश्यकता क्यों पड़ी? यूनिफिकेशन की आवश्यकता इसलिए पड़ी कि आपने ऐसे हालात पैदा किए। नहीं तो मैं स्वयं निगम पार्षद रह चुका हूं। दो हज़ार सात से बारह के बीच में निगम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, दिल्ली में कांग्रेस की सरकार थी, लेकिन कभी भी ऐसा विवाद नहीं हुआ। जब भी निगम का जो भी ड्यू पैसा रकम होती थी वो तुरंत समय पर शीला दीक्षित जारी करती थी। आज आपके दिमाग में, आपके मस्तिष्क में रावण से भी ज्यादा अहंकार है। आप समझते हैं कि मैं यहाँ का राजा बन गया हूं। अरे जो जनता बनाना चाहती है वो आपको उस अर्श से फर्श पर भी बिठा सकती है, मिटा सकती है। मैं ये कहता हूं कि आपके दिमाग की जो गर्मी है उसका फितूर बहुत जल्दी आपके दिमाग से जनता दिल्ली के उतारने वाली है, क्योंकि जो पंजाब में हुआ है उस पंजाब के चुनाव को आप बहुत बड़ी अपना उपलब्धि मत समझना।
ये जो आज हम विरोध कर रहे हैं ये आज से नहीं, पिछले सात महीने से हो रहा है और आप निरंतर हर प्रोग्राम में आते हो, अपनी बात रखते हो। आज दो ठेके सील किए जाएंगे, इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? केजरीवाल को क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं कि ये जो शराब नीति है ये दिल्ली के युवाओं के साथ, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ है और इसमें बहुत बड़ा भ्रष्टाचार भी है।
भारत माता की, भारतीय जनता पार्टी।
और केजरीवाल दिल्ली का बेटा अपने आप को कहता है, तो मुझे कोई ऐसा लगता है कि कोई आवश्यकता नहीं थी शराब नीति।
हमारे इस जिले के प्रभारी राजीव बब्बर जी,
पहले दुकानें खुली हुई थी, वो D S I D C की दुकानें थी, सरकारी दुकानें थी, जिसको ज़रूरत थी वो वहाँ से खरीद सकता था।
बहुत ही जुझारू और मेहनती जिला अध्यक्ष विजय सोलंकी जी, हमारे समस्त निगम पार्षद, जिला पदाधिकारी, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बंधुओं,
इतनी इतनी बड़ी संख्या में दुकानें खोलने का कोई औचित्य नहीं है। मतलब पूरी दिल्ली को आप शराब नगरी बनाना चाहते हो, जहां आपको युवाओं के हाथ में किताब पकड़ानी चाहिए उसके हाथ में बोतली पकड़ाना चाहते हो, तो इसमें अपनी पार्टी के विस्तार के लिए, अपनी पार्टी के फैलाव के लिए उसने इस काम को किया है और इसमें ड्राई डे को घटा दिया है।
जिस प्रकार से इस दिल्ली के मुख्यमंत्री ने ऐसी आबकारी नीति, इस नीति के तहत दिल्ली शराब की नगरी हो जाए, प्रत्येक परिवार शराबमय हो जाए, ऐसा मुख्यमंत्री दिल्ली की गद्दी में रहने लायक नहीं है।
हम ये कहते हैं कि हम शराब पीने के तरीके सिखाएंगे, महिलाओं के लिए अलग से पिंक दुकानें होंगी, तो कितनी शर्म की बात है।
भारतीय जनता पार्टी और इस दिल्ली के समस्त पदाधिकारी, कार्यकर्ता बंधुओं, ऐसी सरकार को उखाड़ने के लिए हम तत्पर हैं।
आप थोड़ा सा आपको चिंतन करना चाहिए इसके ऊपर। और बिल्डिंग बायलाज का उल्लंघन है इसमें, बहुत सारी ऐसी ऐसी दुकानें हैं, आज ये जो दुकानें खुली हैं इनमें भी बिल्डिंग बायलाज का उल्लंघन है।
आज हमारे जिलाध्यक्ष के नेतृत्व में द्वारका मोड़ के ये दोनों ठेके सील किए जाएंगे।
तो ना कोई कानून है, ना कोई कायदा है, ना कोई मर्यादा है, ना तो नैतिकता है।
मैं कल एक जगह बैठा हुआ था
सभी को ताक पर रख करके इस तरीके से शराब नीति लेकर के आए हो, तो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता इसी तरीके से सड़कों पर रहेगा और जिला नजफगढ़ एक एक दुकान को, एक एक ठेके को सील को सील कराने का काम करेगा।
तो ये दिल्ली का मुख्यमंत्री अपने आप को सबसे ईमानदार मुख्यमंत्री बोलता है। एक व्यापारी ने लगभग दिल्ली में अट्ठाईस ले रहा है।
हमारे साथ हैं नजफगढ़ जिला के कोषाध्यक्ष, आइए उनसे जानते हैं आज के इस कार्यक्रम के बारे में।
ऐसे मुख्यमंत्री को दिल्ली की कुर्सी आज यह जिला इस जिले के समस्त कार्यकर्ता द्वारका मोड़ के दोनों ठेकों को सील करेंगे।
ये जो आज जो शराब नीति को लेकर आप फिर एक बार धरने पे बैठे हो, क्या कहना चाहते हो?
भारत माता की।
हम अगर धरने पर बार बार बैठना पड़ा हमें दिल्ली को बचाने के लिए, तो हम बार बार बैठेंगे।
मैं अब अनुरोध करता हूँ विधानसभा के प्रभारी, उत्तम नगर विधानसभा के प्रभारी जिस विधानसभा में कार्यक्रम हो रहा है, हमारे अशोक शर्मा जी से अशोक जी अपनी बात रखेंगे।
केजरीवाल को मैं ये कहना चाहूँगा, जितने भी धार्मिक स्थलों के पास, जितने स्कूलों के पास ये तुमने ठेके जहाँ अनऑथराइज में ठेके खोल दिए, जहाँ ठेके खुलने नहीं चाहिए थे वहाँ भी तुमने ठेके खोल दिए, या तो उन ठेकों को अपने आप बंद करवा दो, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता, दिल्ली का हर कार्यकर्ता, नजफगढ़ का खासकर हर कार्यकर्ता आपके हर ठेके को सील कराएगा और आपकी शराब नीति के विरोध में पुरजोर विरोध करेगा और आपको दिखाएगा कि दिल्ली को बर्बाद होने से अगर हमें बचाना है तो भारतीय जनता पार्टी रोड पर उतरेगी और उतरी हुई है।
अशोक शर्मा। भारत माता की। आज हम सभी एक ऐसी कृति को यहाँ पर प्रचंड प्रदर्शन और शराब की दुकानों को हम सील करने के लिए हमारे जिला के प्रभारी बब्बर जी के नेतृत्व में, हमारे बहुत ही जुझारू जिला अध्यक्ष भाई विजय सोलंकी जी के नेतृत्व में हम सभी जिले के पदाधिकारी साथी, सभी निगम पार्षद साथी, सभी हमारे बंधुओं के सम्मानित अध्यक्ष, भारतीय जनता पार्टी एक प्रमुख विपक्षी दल होने के नाते अपनी जिम्मेदारी का बहुत ही महत्वपूर्ण निर्वाह करती रही है और लगातार लगभग तीन महीने से हम लोग यहाँ वहाँ जितने भी शराब के ठेके उसने खोले हैं उनको बंद कराने के लिए संघर्षरत हैं और बहुत सारी शराब की दुकानें हमने सील भी की है।
मैं बार बार अगर इसके लिए हमें खड़ा होना पड़ा तो हम खड़े होंगे। मैं ये देख के ये मैं इस बात को बहुत हैरान हूँ कि दिल्ली में जो केजरीवाल एक पैसे कमाने के लिए ऐसे ऐसे ठेकेदार बना दिए उसने, दारू के ऐसे ठेकेदार बनाए हैं जिनको जिनसे बेहिसाब कमीशन अपने पास ले रहा है और उनके पास बेहिसाब कमीशन आ रहा है। ये शराब को लोगों को नशे में डुबोने के लिए एक दारू के साथ एक दारू की बोतल भरी, एक पेटी के साथ एक पेटी, ये क्या है कि दिल्ली को बर्बाद करने के लिए तुमने सात साल में कोई भी वादा तुमने पूरा नहीं किया।
मटियाला में एक मटियाला मिर्जापुर रोड पर एक स्कूल के सामने एक ठेका खोला था। हमारे साथी गवाह हैं। हम सब ने संघर्ष करके उस ठेके को
सात साल पुराने वादे उठाकर देखो केजरीवाल, कि तुमने कहा था कि मैं दिल्ली में इतने कॉलेज खोलूंगा, इतने स्कूल खोलूंगा, इतने फ्लाईओवर बनाऊंगा। तुमने एक भी कॉलेज, एक भी स्कूल, एक भी फ्लाईओवर अगर तुमने कोई खोला है तो हमें आकर बताए, हमें आकर हमारे साथ डिबेट करे। अगर तुमने खोले हैं तो दिल्ली में शराब के ठेके खोले हैं।
हमारे साथ हैं हरीश रजाई जी, आइए उनसे जानते हैं ये शराब नीति को लेकर हो रहे विरोध को लेकर वो क्या कहना चाहते
एक भी नया हथकंडा आपने बनाया नहीं।
केजरीवाल की जो नई शराब नीति आई है, शोरूम नुमा उसने जो ठेके खोल दिए हैं, एक के साथ एक फ्री दे के शराब को बढ़ावा दे रहा है।
दिल्ली के लोग बहुत दुखी हैं, त्रस्त हैं। अब पंजाब की बारी है, पंजाब में भी लोगों को इसका असली चेहरा पता लग जाएगा।
मैं कहना चाहता हूं केजरीवाल, आज हमने तेरे लिए हनुमान चालीसा के अंदर हनुमान जी से प्रार्थना भी करेगी तुझे बुद्धि दे, क्योंकि दिल्ली तू चला रहा है, लेकिन दिल्ली के लोगों के भविष्य को गर्त में मत डाल।
दिल्ली के सभी कार्यकर्ताओं का जो कर्तव्य है इस इसकी बखिया उधेड़ कर रख लें, इसकी जो कमियां हैं उसको सबके सामने उजागर करें और इसकी जो गलत नीतियां हैं उसका विरोध करें। मुझे विनय ने यहाँ पर बोलने का अवसर दिया, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
तू चाहता है कि दिल्ली तुझे साथ दे तो तुझे सद्बुद्धि आनी चाहिए।
जय हिंद, जय भारत।
जिस तरीके से तूने ये ठेके खोले हैं इनको बंद कर दे, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता इसको बंद कर देगा और इसकी सीलें लगाएगा, इसके अंदर घुसने नहीं देगा।
थोड़ी तबीयत उनकी खराब थी तो वो भी अपनी बात रखे। मुकेश मिश्रा जी।
किसी भी रेजिडेंशियल एरिया के अंदर, किसी भी मंदिर के पास, किसी भी स्कूल के पास कोई ठेका चलने नहीं दिया जाएगा।
हैं? ये जो आज शराब नीति को लेकर विरोध हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी दो ठेकों को सील करने जा रही है, तो ऐसे तो अभी आठ सौ ठेके हैं, तो कब तक ये आंदोलन चलेगा?
ठेकों को भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता पूरी तरीके से बंद नहीं करा देते तब तक भारतीय जनता पार्टी जिला नजफगढ़ के कार्यकर्ताओं का ये आंदोलन चल। आज दो शराब के ठेकों को सील करने का काम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता आदमी आदरणीय हमारे प्रभारी राजीव बब्बर जी, जिला अध्यक्ष विजय सोलंकी जी के नेतृत्व में यहाँ सभी कार्यकर्ता इन दोनों ठेकों को सील करने का काम करेंगे।
देखिए, जिस तरह से केजरीवाल ने जो शराब नीति लेकर आए हैं दिल्ली के अंदर है, उसमें कुछ ठेके ऐसे हैं जो बिल्कुल असंवैधानिक हैं, जो अपने मापदंड पे बिल्कुल भी खरे नहीं उतर रहे। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और भारतीय जनता पार्टी इसका पुरजोर विरोध करके इन ठेकों को बंद करने जा रही है, जिसके अंदर काफी संख्या में ठेके बंद भी हो चुके हैं।
और केजरीवाल सरकार को आज इस मंच के माध्यम से हम चेतावनी देना चाहते हैं कि आप जो युवाओं को रोजगार देने का काम करना था, जो दिल्ली की महिलाओं को सुरक्षा देने का काम करना था, जो दिल्ली की सड़कों को बनाने का काम आपने करना था, जो दिल्ली में शुद्ध पानी देने का काम करना था, उस काम को न करके आप दिल्ली को शराब की नगरी बनाने जा रहे हो।
और आज भी द्वारका मोड़ पे आदरणीय जिला अध्यक्ष विजय सोलंकी जी और यहाँ के प्रभारी आदरणीय राजीव बब्बर जी और थोड़ी देर में हमारे सांसद आदरणीय प्रवेश वर्मा जी भी यहाँ उपस्थित रहेंगे और उनकी देखरेख में ये दोनों ठेके सील किए जाएंगे। और जितने भी अवैध ठेके हैं उनको भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बिल्कुल सील करेंगे और इस जो शराब नीति है इसका भी पूरा विरोध करेंगे, क्योंकि arvind kejriwal जी युवाओं को गर्त में धकेलने का काम कर रहे हैं और अपनी कमाई के लिए ये एक नया धंधा शुरू किया है।
क्योंकि पंजाब में जब आप जाते हैं तो वहां पर पंजाब के अंदर बोलते हैं कि मैं पंजाब को नशा मुक्त कर दूंगा, और दिल्ली को आपने शराब की मंडी बना के रख दिया है। भारतीय जनता पार्टी आपके इस विघटनकारी नीति का विरोध करती है और एक एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता आपके इस विनाशकारी नीति का विरोध करता है।
पहले ये खुद कह रहे थे कि जहां भी अगर ठेका खुलता है तो वहां पे आसपास की महिलाओं से विचार विमर्श किया जाना चाहिए, उनसे पूछना चाहिए कि ये ठेका चलना चाहिए नहीं चलना चाहिए।
और जब तक ये जो आपने अनऑथराइज शराब के ठेके दिल्ली के अंदर खोले हैं, जब तक इन शराब के ठेकों को बाहर बंद नहीं करा देते तब तक एक भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता चैन से नहीं बैठेगा।
पहले ये खुद कह रहे थे और आज ये हर वार्ड के अंदर तीन तीन चार चार ठेके खोलने जा रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी इसका पूरा विरोध कर रही है और नजफगढ़ जिला यहाँ पे इकट्ठा हुआ है इसका विरोध करने के लिए, और आज यहाँ पे दोनों ठेके सील होंगे।
आज मैं हमारे यशस्वी जिला अध्यक्ष जी को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आज उनके नेतृत्व में इतना जबरदस्त और इतना बढ़िया यहाँ पर धरना।
हमारे साथ मौजूद हैं दाबड़ी से निगम पार्षद विनय चौहान जी, आइए उनसे जानते हैं आज ये जो धरना प्रदर्शन किया जा रहा है शराब नीति को लेकर, उनका क्या कहना है?
देखिए, जिस तरह से केजरीवाल जी ने इस दिल्ली को जो कहते थे मैं एक गरीब आदमी को आम आदमी की सरकार लाऊंगा और दिल्ली को बहुत खुशहाल बनाऊंगा, जिन मुद्दों पे वो जीतकर लोगों ने उनको मैंडेट दिया था, और आज वो सभी मुद्दों से भटक के, ये जो शराब नीति है, सबसे बड़ा भ्रष्टाचार हुआ इस नीति में।
बंटवारे का मामला नहीं था, कोई पैतृक संपत्ति का बंटवारा नहीं था, केवल जनता के हित की बात थी और उनको वो इग्नोर कर रहे थे, उस कारण से ये विवाद हुआ था। और वो दिल्ली की शराब नीति ही थी जिसका हम खुलकर विरोध कर रहे थे और हमारे अधिकारी हमारे पक्ष में नहीं थे, इस कारण उन्होंने एन सी बी के भी जाना पड़ा।
इस नीति में जो भ्रष्टाचार हुआ है वो सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार, हजारों करोड़ रुपए के घोटाले हुए हैं और इन्हीं घोटालों के पंजाब में चुनाव लड़ा गया है।
तो आज भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व और मैं कहूँ कि मैं जिला अध्यक्ष विजय सोलंकी प्रदेश
दिल्ली में जो कार्य करने चाहिए थे, स्कूल कॉलेज की बात करते, शिक्षा की बात करते, एक भी नया कॉलेज नहीं खुला, एक स्कूल नहीं खुला है, ना कोई शिक्षा में सुधार हुआ है।
भारत माता की। मलिक साहब, मलिक साहब, जोन के चेयरमैन बोल रहे हैं, बहुत महत्वपूर्ण बातें हो रही है यहाँ पर, और हम सब लोग अगर अपनी व्यवस्था को पूरी को खराब करेंगे, आपस में बात करने लगेंगे, कुल दस मिनट की केवल बात है।
उसी तरह से चाहे स्कूल कॉलेज की बात हो, एक कॉलेज नहीं खुला।
आदरणीय प्रभारी जी हमारे बीच में है, थोड़ा सा हम व्यवस्था को ठीक रखें, मेरा सबसे ये अनुरोध है।
जो भी बातें करके आए थे वो नहीं, लेकिन उन्होंने दिल्ली को शराब युक्त कर दिया है।
दस मिनट के बाद हम सब लोग दुकान को सील करेंगे, फिर अपने घर जा सकेंगे।
पूरे दिल्ली में शराब के ठेके खोल दिए, चाहे वो मंदिर के पास हो, स्कूल के पास हो, उन्हें रोकना चाहिए था, वो नहीं।
केवल दस मिनट के लिए अनुशासन बनाए रखें। जी सतपाल जी।
तो आज भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता दिल्ली की जनता के हित में जो कार्य है वो करेगा, चाहे उनको जेल जाना पड़े, चाहे उन पर लाठीचार्ज हो, चाहे उन पर वाटर कैनन चले, लेकिन इस तरह से हम दिल्ली की जनता के साथ अन्याय होता नहीं देख सकते, क्योंकि जिस तरह की शराब पॉलिसी लाए हैं, ये हमारी बहनों को एक बात में फुसला दिया गया का मौका
आज पूरी दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये जनहित में जो जो इलीगल ठेके खुले उनको सील करने का हमारे जिले के प्रभारी राजीव बब्बर जी के नेतृत्व में और हमारे जिले के बहुत ही संघर्षशील और हमारे ऊर्जावान जिलाध्यक्ष के नेतृत्व में विजय सोलंकी जी के में ये ठेके, दो ठेके सील होंगे और ये लड़ाई जारी रहेगी, दिल्ली के हित में जारी रहेगी।
हमारे साथ हैं नजफगढ़ जिला के महासचिव पुलकित शर्मा, आइए उनसे जानते हैं, वो भी इस धरने पे बैठे हैं, पूरा जिला बैठा हुआ है, वो क्या कहना चाहते हैं?
मिलेगा। लेकिन मेरी बहनों को मैं बताना चाहता हूँ, ले गए हैं, अगर किसी बहन का भाई, किसी का पति या किसी का बेटा अगर शराब पीकर घर में आता है और ग्रह होता है तो उसका जिम्मेवार arvind kejriwal है, कोई और नहीं।
भारतीय जनता पार्टी जिला नजफगढ़ आज एक एक कार्यकर्ता इस सड़क पर आकर, चौकों पर आकर लड़ाई लड़ रहा है।
क्योंकि जिस चीज का ज्यादा दिखावा होगा, माल जो दिखता है वही बिकता है।
जितने भी हमारे अभी तक तीन महीने से दिल्ली सरकार ने जो आबकारी चार महीने से जो आबकारी नीति आई, उसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता अपने घरों में नहीं बैठा, सड़कों पर लड़ाई लड़ रहा है।
आज मार्केटिंग ऐसा फंडा चला हुआ है कि जगह जगह पर इतने शानदार होर्डिंग लगाकर बाहर भी डिस्प्ले बोर्ड लगा रखे हैं, शराब का विज्ञापन दिया जा रहा है।
आज उसका सम, आज उसका देखना परिणाम देखने को ये मिल रहा है कि आज दिल्ली में इतने ठेके सील कर चुके हैं हम।
इस तरह से हमारा युवा भ्रमित होगा।
दाबड़ी वार्ड के अंदर में भी सील की हमने, मटियाला में भी सील किए, आज उत्तम नगर main main Najafgarh road के ऊपर भी हम सील करने जा रहे हैं।
यहाँ कोई नई आई I T, नई I T, नया कोई कॉलेज, नया कोई स्कूल, नया कोई हॉस्पिटल, जो जनता की सुविधा, जो हमारे बच्चों का भविष्य सुधार सकते हैं, उस दिशा में तो कोई कदम उठाया नहीं, लेकिन इस फ्री फ्री के चक्कर में दो तीन चीजें देकर, मैं दिल्ली जल बोर्ड का मेंबर हूँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दिल्ली जल बोर्ड जिस टाइम केजरीवाल में दिल्ली में केजरीवाल की सरकार बनी थी, आठ सौ करोड़ रुपए मुनाफे में था, उसकी असेस्ट आठ सौ करोड़ थी उपाध्यक्ष, आज सत्तावन हजार करोड़ के घाटे से दिल्ली जल बोर्ड चल रहा है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री जब सरकार में आने से पहले बहुत बड़े बड़े वायदे किए थे उन्होंने उन्होंने बोला कि हम दिल्ली के अंदर स्कूल्स कॉलेज लेकर आएंगे, हॉस्पिटलों की व्यवस्था करेंगे, मगर आज उन्होंने वो सबको दरकिनार करते हुए दिल्ली को शराबमय बनाने के लिए, दिल्ली को शराब के अंदर डुबाने के लिए उन्होंने इस तरीके की आबकारी नीति लेकर आए। उस आबकारी नीति में बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ तीन सौ तीन सौ करोड़ तक के उन्होंने फायदे उठाए। दिल्ली में पंद्रह से बीस हजार करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, अपने आप के पास में पंद्रह सौ बीस पंद्रह सौ दो हजार करोड़ कमाने के लिए उन्होंने दिल्ली की जनता को डुबो दिया दारू के अंदर।
इसी तरह से डी टी सी का हाल है। education बोर्ड बना दिया गया है, एक स्कूल में इन्होंने अपना दिल्ली का education जो बोर्ड बनाया है, एक स्कूल पर बोर्ड लगाकर उन्होंने बोर्ड की स्थापना कर दी है।
हम भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता आज प्रण लेते हैं और जिस दिन से ये आई है उस दिन से प्रण लेकर बैठे हैं हम कि हम इसका पुरजोर विरोध करेंगे।
स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बना दी गई है,
जब तक ये नीति वापस नहीं लेंगे तब तक हम शांत नहीं बैठने वाले हैं।
कुलेश्वरी उसकी वाइस चांसलर लगा दी गई है।
मैं नयन मार्कन, bjp उज्ज्वला योजना प्रदेश का प्रवक्ता और भारतीय जनता युवा मोर्चा का कार्यकारिणी सदस्य और प्रदेश में मंत्री।
ये जो आबकारी नीति को लेकर निरंतर छः सात महीने से भारतीय जनता पार्टी विरोध कर रही है, धरना प्रदर्शन कर रही है, दुकानों को सील भी कर रही है, इसको लेकर नौजवान हो, आपके मन में भी ये होता होगा भाई ये चीज़ गलत है, इसको नहीं होना चाहिए, क्या कहना चाहते हो इस बारे में?
देखिए, हम तो यही कहना चाहते हैं कि arvind kejriwal ने जो ये शराब का मैजिक किया है इसे बंद कर दें।
शराब की दुकानों को दो सौ चालीस से बढ़ाकर साढ़े आठ सौ तक करने वाले और शराब के लाइसेंस को चार हज़ार तक बढ़ा देने वाले ये arvind kejriwal क्या साबित करना चाहते हैं मैं नहीं जानता, लेकिन ये अवश्य बताना चाहते हैं कि दिल्ली के युवा शराब के अंदर धंसें और उनकी सांसें और उनकी सांसें मर जाएं और वह उनकी माएँ रोएं, क्योंकि जब उनके बच्चे आएंगे शराब पी के तो वो लड़कियों को छेड़ कर आएंगे, लड़कियों का रेप कर कर आएंगे और निर्भया जैसी दरिंदगी होती रहेंगी। और इसको रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी पिछले चार महीनों से लगातार हमारे प्रदेश अध्यक्ष श्री आदेश गुप्ता जी के नेतृत्व में प्रदर्शन कर रही है, लेकिन arvind kejriwal के कानों में जू नहीं रेंग रही है। लेकिन हमारा प्रदर्शन जारी रहेगा और हमारा प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक arvind kejriwal इस शराब नीति को वापस नहीं लेंगे और इसे बंद नहीं करेंगे।
एक सवाल और आ रहा है कि the Kashmir files, जो एक, मैं फिल्म नहीं कहूँगा, डॉक्यूमेंट्री है, एक हिडन ट्रुथ है, उसके बारे में पूरा देश जो है उस दर्द को महसूस कर रहा है।
अभी the Kashmiri files भरी विधानसभा में एक राक्षस राज मुख्यमंत्री और दानव राज मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने किस प्रकार से दानवी हंसी हंसी कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार पर, कश्मीरी हिंदुओं के पलायन पर और कश्मीरी हिंदुओं के एक्सोडस पर और उनके जेनोसाइड पर, और ये जो शराब लगाकर ये धड़ाके क्यों लगा रहे हैं आपको भी जानना चाहिए, क्योंकि इनकी जेब में पैसा जाएगा। ये शराबी माफियाओं के साथ तालमेल जो arvind kejriwal का बैठ गया है ना, ये इसके साथ अपना तालमेल बैठाएंगे। आज हमारे जिला अध्यक्ष श्री विजय सोलंकी जी और जिला प्रभारी और प्रदेश में उपाध्यक्ष श्री राजीव बब्बर जी के नेतृत्व में प्रदर्शन हो रहा है और हम ये प्रदर्शन तब तक जारी रखेंगे जब तक शराब माफियाओं के साथ arvind kejriwal ये तालमेल नहीं हटाएंगे और दिल्ली को नर्क बनने से हम रोकेंगे। वो ना रोके ना रोके, लेकिन हम तो जरूर रोकेंगे।
आप एकदम युवा हैं, आपकी उम्र मेरे हिसाब से अभी अठारह नहीं हुई, सोलह साल के हैं, तो आपका क्या विजन लेके आप चल रहे हो? आपके माइंड में कोई विजन जरूर होगा, भाई ये मैं करना चाहता हूँ, क्या करना चाहते हैं, अपने विजन के बारे में बताएं।
मेरा विजन क्लियर है कि इस जैसे राक्षसों के खिलाफ हमेशा आंदोलन में बैठें और भारतीय जनता पार्टी जैसी राष्ट्रहित पार्टी और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, जे पी नड्डा जी, अमित शाह जी और योगी आदित्यनाथ जी जैसे राष्ट्रवादी लोगों के साथ अपनी राष्ट्रवादी विचारों को भारतीय जनता पार्टी के तहत आगे बढ़ाएं और इस जैसे राक्षसों के खिलाफ आंदोलन का तो क्या पूरे प्रचंड आंदोलन का एक नेतृत्व करें।
मैं नजफगढ़ जिला अध्यक्षा सुनीता खत्री डबास। आज का ये जो धरना प्रदर्शन है, ये केजरीवाल की जो शराब नीति है उसके विरोध में हम लोग यहाँ पर दुकानें सील करने आए हैं, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि हर वार्ड में इतनी ज़्यादा दुकानें खुल गई हैं कि आम जनता को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और स्पेशली महिलाओं को, जिनके घरों में जो है उनके बड़े बच्चे भी हैं, और वो बाहर निकलते हैं। आप जहाँ पे देखोगे आज दुकानें जो हैं बाजार में सबसे ज़्यादा दुकानें जगह जगह नुक्कड़ों पे जो है दुकानें खुल गई हैं, तो इसका बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है हमारे समाज पर और हमारे बच्चों पर। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आज भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर दो दुकानों को सील करने जा रही है।
ये पिछले छः सात महीने से भारतीय जनता पार्टी लगातार प्रदर्शन कर रही है इस शराब नीति को लेकर, लेकिन केजरीवाल सरकार पे तो इसका कोई असर हो नहीं रहा और दुकानें आठ नौ सौ कितनी बंद करोगे आप?
ऐसा है, हम अगर कोई बुराई है तो उसको जाने में वक्त लगता है। तो हमारा जो हमारा जो एक हम जो विरोधी, हम उसका विरोध इसीलिए कर रहे हैं ताकि कभी ना कभी तो ये चीज़ जो है कम होगी और हमें पूरा भरोसा है कि हम अपने मिशन में कामयाब होंगे और एक दिन जो है ये जितनी भी दुकानें नई खुली है ये सब सील होंगी।
आइए, आप क्या कहना चाहते हो?
देखिए, मतलब कि जिस सी एम को स्कूल खोलना चाहिए, क्लिनिक खोलना चाहिए, वो शराब खोल रहा है। इससे आप समझ सकते हैं कि वो अपने सिर्फ अपने फायदे का सोचता और कुछ नहीं सोचता। दिल्ली के लोगों को बर्बाद करने में लगा हुआ है। दिल्ली के जो युवा हैं वो बर्बाद होने में लगे हुए हैं। इस सी एम को कब समझ आएगा कि भाई दिल्ली को सुधार लो, बिगाड़ने पे क्यों लगे हुए हो।
जैसा कि आपने देखा, यहाँ द्वारका मोड़ पर भारतीय जनता पार्टी जिला नजफगढ़ द्वारा प्रचंड प्रदर्शन किया गया है, जहाँ पर सारे जिले के पदाधिकारी यहाँ मौजूद रहे। जो ये शराब नीति को लेकर विरोध हो रहा है, आप देख सकते हैं मेरे पीछे मंच पे इसी के हुंकार भरी जा रही है, केजरीवाल अपनी नीति में बदलाव लाओ, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता सड़क पर उतरेगा। इन्हीं शब्दों के साथ कैमरामैन सुनील के साथ haqikat aap tak.